एक हाथ लगाया और दीवार हो गई धड़ा सपा विधायक के एक धक्के से गिर गई इंजिनरी कॉलेज की दीबार वाइरल हो गया विडियो मामला उत्तर प्रदेश का है उत्तर प्रदेश की प्रताफगड में निर्माणाधीन सरकारी उगजरी पॉलिश के निर्माणकारे का सफा विधायक में निरेक्षन किया और इस दोरां विधायक के एक धक्के से ही दीवार गिर गई जिसका विडियो सोशल मेडिया पर वाइरल हो गया है प्रताफगड के रानी गंज में बाबा बेलखर ना धाम के ब्लॉक में आयोजित सामुहिक विवाह योजना के कारिक्रम में जारह सपा विधायक डाक्टर हार के वर्मा से लोगों निर्माण कारे में अन्यमितिता के शिकायत की इसके बाद बिधायक ने निर्माणक कारे को मौके पर जाकर देखा बिधायक ने धक्का दिया तो निर्माणा धीन राजकी एंजिनरिंग कॉलिज दीवार गिर गई विडियो में आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि कैसे एक ही हाथ लगाने पड़ दीवार गिर रधी रही है शिवसद ग्राम के लोगों का आरोप है कि ग्राम सभा शिवसद मेराजकी एंजिनरिंग कॉलिज बस्तो बेट के सरकारी हॉस्पिटल का निर्माण कारे चल रहा है और जिसलिए निर्माण में पूरी तरीक से अन्यमितिता बरती जा रही है निर्माण कारे के निरक्षन के दौरान विधायक जाक्टर आरके वर्मा ने बताया कि बहुत सारी दीवारे इतनी कंजोर है जिने धक्का देते ही मानो वो ठह जाएंगी जिसके बाद बिधायक ने विभाग के विभागी अधिकारियों को मौके पर बुलाया और जिलाधिकारी को भी जानकारी दे दी है मौके पर पहुचिया अधिकारियों के सामने ही विधायक न दीवाय पर हलका सा धक्का मारा तो वह गिर गई तो भागी अधिकारियों ने बताया है कि निर्मारकारियों के material sample को जांच के लिए भेजा जाएगा और रेपोर्ट आने पर जो भी दोसी होगा उसके खिलाफ कारेवाई की जाएगी और इस दोरान बिर्जेश पटेल विनो अधबर मासाई तमाम लोग मौझूद रहे इस विडियो में जो भी आपको दिखाया गया है कि एक मात्र हाथ लगाने से दीवार जह रही है दीवार गिर रही है इटे गिर रही है क्या प्रती फ्री आया है कि एमें कमेंड बाक्स में जरू कताईएगा फिल्हाल फिलिस कवर में इतना ही आप बन रहे है मारे साथ